जब इस बार भर्ती घोटालों के मामले खुले तो मंत्री जी की उपलब्धि भी बाहर निकल कर आ गई कि कैसे तेरह नंबर में उनकी खुद की बेटी को रोज़गार मिला। दिन रात पढ़ाई कर रहा है, कोई यहाँ से हल्द्वानी जा रहा है, कोई देहरादून जा रहा है, कोई अन्य जगहों पर जा रहा है और छोटे से कमरे में रह के बहुत कम संसाधनों में दिन रात मेहनत कर रहा है और वो जब नौकरी की परीक्षा देकर कमरे से बाहर निकल रहा है तो उसे पता चल रहा है कि भर्तियों को बेच दिया
बागेश्वर उपचुनाव को लेकर घमासान शुरू हो गया है। यहाँ पे हमारे साथ आज खास बातचीत करने के लिए नेता उप प्रतिपक्ष हमारे साथ में हैं। आ, सर क्या तैयारियाँ हैं, क्या माहौल लग रहा है आपको बागेश्वर उपचुनाव में?
देखिए, आज बसंत कुमार जी कांग्रेस प्रत्याशी हमारे हैं, उनके नामांकन में इतनी गर्मी के बाद जिस उत्साह से जो जन सैलाब बहुत कम संसाधनों में उमड़ कर आया है, उससे साफ पता चलता है कि जनता का मन कांग्रेस के साथ है। कांग्रेस के सभी लोग आज नामांकन में हमारे सीनियर्स शामिल हुए हैं और कांग्रेस पूर्ण रूप से उपचुनाव को लड़ने के लिए तैयार है। अगर बात करें पिछले साढ़े छः वर्षों की, तो उत्तराखंड का हर व्यक्ति बुरी तरह त्रस्त है। इस डेढ़ वर्ष में जो उत्तराखंड के युवाओं ने सहा है, मुझे लगता है कि वो उत्तराखंड आंदोलन के जो समय की स्थिति थी, वैसी एक स्थिति पैदा हो गई है। उत्तराखंड का युवा सिर्फ ये बात कह रहा था कि जो हमारी मेहनत है, जो गरीब युवा है, जो सामान्य घर का युवा है, जो मेहनत कश युवा है, जिसके परिवार के सपने उस युवा के भविष्य के साथ जुड़े हुए हैं, उसका पूरा परिवार अपनी गाड़ी कमाई का सत्तर परसेंट, सत्तर प्रतिशत उस युवा पर खर्च करता है कि उस युवा का जीवन सुरक्षित हो, उसके सपने साकार हों और जो उसके माँ बाप के सपने पूरे नहीं हो पाए वो उनको पूरा करे। और वो मेहनत से दिन रात पढ़ाई कर रहा है, कोई यहाँ से हल्द्वानी जा रहा है, कोई देहरादून जा रहा है, कोई अन्य जगहों पर जा रहा है और छोटे से कमरे में रह के बहुत कम संसाधनों में दिन रात मेहनत कर रहा है और वो जब नौकरी की परीक्षा देकर कमरे से बाहर निकल रहा है तो उसे पता चल रहा है कि भर्तियों को बेच दिया गया। ये घटना एक बार नहीं, दो बार नहीं, कई बार हो गई और युवा लंबे समय से सरकार से न्याय चाह रहा है।
सर, चार बार विधानसभा चुनाव यहाँ पे चंद्रनाम दास जी जीते थे, तो ऐसे में जब संपैती भी भाजपा कार्यकर्ता कह रहे हैं कि इस बार संपैती उनको मिलेगी, कितना क्या लग रहा है आपको?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने जो एक स्टार प्रचारकों की लिस्ट निकाली है चालीस लोगों की, पूरे प्रदेश के सरकारी जो अमले हैं, मंत्री हैं, पूर्व मंत्री हैं, सबको यहाँ झोंक दिया, उससे पता चल रहा है कि भारतीय जनता पार्टी घबराई हुई है।
और बात रही चार बार चुनाव जिताने के बाद जब इस बार भर्ती घोटालों के मामले खुले तो मंत्री जी की उपलब्धि भी बाहर निकल कर आ गई कि कैसे तेरह नंबर में उनकी खुद की बेटी को रोजगार मिला। तो जनता के सामने है। जिन गरीब जो गरीब माँ बाप दिन रात मेहनत कर कर उनको चार बार से चुनाव जिता रहे थे, कहाँ तो उनके बच्चों को अधिकार मिलना चाहिए था, वहाँ भी मंत्री जी ने अपनी बेटी को लगा दिया। तो ये सब लोग शामिल हैं इस भ्रष्टाचार में। और दूसरी बात, उत्तराखंड का युवा जब जवान होता है तो देशभक्ति का सपना, राष्ट्रभक्ति का सपना कि वो फौज में जाकर देश की सेवा करेगा, सीमा पर देश की रक्षा करेगा, जवान होता है। और एक झटके में अग्निवीर लाकर उन युवाओं के सपने को ख़त्म कर दिया। और जब हजारों युवा एक रात में अपने आप सड़कों पर उतरा और उन्होंने सरकार से मांग करी कि भाई ये अग्निवीर नहीं होना चाहिए, जो लोग सेलेक्ट हुए उन्हें स्थान मिलना चाहिए, तो सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन की सरकार ने, जिसने केंद्र सरकार को ये संदेश पहुंचाना चाहिए था कि अग्निवीर योजना से पूरे उत्तराखंड के पहाड़ों का रोजगार खत्म हो जाएगा, युवा सड़कों पर है, इस योजना के बारे में आपको पुनर्विचार करना चाहिए, वो उन उन युवाओं पर लाठी बरसा रही थी, उन पर मुकदमे लिख रही थी, उनकी आवाज़ को दबाने का काम कर रही थी। क्या आज उन युवाओं की बारी है अब कि जब सरकार उनके दरवाजे पर आ रही है कि हमें जिताइए, तो युवा तैयार है। आपने केंद्र सरकार की अग्निवीर योजना से युवाओं के रोजगार को ख़त्म कर दिया, आपने भर्ती घोटालों से, जो भर्ती घोटाले हैं उसमें सीबीआई की जो मांग युवा कर रहा था लगातार, पूरे प्रदेश का युवा, प्रदेश का आवाम, हर व्यक्ति चाहता था, चाहे वो किसी भी दल का हो, कि भर्ती घोटालों की सीबीआई जांच हो, तो सरकार ने सीबीआई जांच न कराकर युवाओं पर मुकदमे लिखने का काम किया। तो युवा इंतजार कर रहा है कि सरकार उसके दरवाजे पर आए। अंकिता हत्याकांड जैसा जघन्य कांड हो जाता है और सरकार वहां बुलडोजर भेजकर साक्ष्य मिटाने का काम करती है। कौन है वो वीआईपी, पूरा प्रदेश जानना चाह रहा है, लेकिन सरकार ने मौन धारण कर रखा है। जितने आरोपी भर्ती कांड में जेल गए, लगभग लगभग सब छूट के आ गए। सरकार के कानून में जू नहीं रह रही है। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि महंगाई, बेरोजगारी, पलायन, युवाओं की भर्ती को बेचना, अग्निवीर और जो है अंकिता हत्याकांड, इतने गंभीर मुद्दे हैं और सरकार कहीं भी उनका संज्ञान तक नहीं लेती, चाहे लोक सेवा आयोग हो, चाहे अधीनस्थ सेवा चयन आयोग हो। सरकार को भर्तियां बेचने में लगातार लगी हुई है, इसलिए ये जवाब देने का समय है। और बागेश्वर की जनता के पास एक मौका है कि भारतीय जनता पार्टी ने जो कुकर्म किए हैं, जो उत्तराखंड के नाम को कलंकित कर दिया। आज देश में अगर उत्तराखंड की बात करते हैं तो भर्ती घोटालों के नाम पर जाना जाता है, अंकिता हत्याकांड के नाम पर जाना जाता है। आज ऊर्जा प्रदेश में चार चार छः छः घंटे बिजली रोज की कटौती है और बिल चार गुना कर दिया बढ़ाकर। तो ऐसी सरकार जो हर जगह पर असफल है और आकंठ गले तक भ्रष्टाचार में डूब चुकी है। आज कोई भी ऐसा काम नहीं जो बिना घूस दिए हो रहा हो इस प्रदेश में।
और मैं तो ये कहूँगा कि ऐसी स्थिति आज तक कभी नहीं आई। हर व्यक्ति यही कह रहा है कि भाई ऐसी सरकार किसी ने नहीं देखी। तो जवाब देने का समय बिल्कुल जीत पाएंगे।
तो क्या लग रहा है सर, बसंत कुमार जीत पाएंगे?
आज जो युवाओं का उत्साह है, जो महिलाओं की भागीदारी है, इतने धूप में, इतने कम संसाधन में तीन हज़ार चार हज़ार लोगों का जन सैलाब पूरे बाजार को घूम रहा है। बसंत कुमार कैसा, हमारा विधायक कैसा हो, बसंत कुमार जैसा हो, हमारा विधायक कैसा हो, बसंत कुमार जैसा हो। तो उनकी भावना है कि बसंत कुमार पढ़े लिखे योग्य युवा हैं, उनके अंदर वो जज्बा है कि वो बागेश्वर के लिए कुछ करना चाहते हैं, वो युवाओं के लिए कुछ करना चाहते हैं, वो इस पहाड़ के लिए कुछ करना चाहते हैं। वो सबको समझ में आता है। दोनों प्रत्याशियों का कंपैरिजन भी आप करेंगे तो उसमें भी आपको दिखाई देगा।
बहुत धन्यवाद सर Uttarakhand Tak से बात करने के लिए।
धन्यवाद।
तो ये थे Bhuwankapri जी, जिनने चुनाव को लेकर, बागेश्वर उपचुनाव को लेकर अपनी रणनीति हमें साझा की। बागेश्वर से जगदीश पांडे, Uttarakhand Tak।